हेलो फ्रेंड्स, मैं आ गई हूँ आपके सामने एक नई रेसिपी के साथ। सबसे यूनिक और सबसे डिफरेंट तरीके से बनने वाली ये रेसिपी है। तो हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हम बची हुई रोटियों से इस रेसिपी को हम बनाएँगे। मैं रोटी ले ली हूँ, तो रोटी मैं दो ली हूँ, उसको फोल्ड कर दी हूँ। दो ही रोटी से मैं नहीं बना रही हूँ, मैं आठ रोटी ली हूँ। ऐसे ही फोल्ड करके मैं सारे रोटी को काट लूँगी। कैंची से या चाकू से आप किसी भी चीज़ से आसानी से काट सकते हैं। इसे मैं जल्दी से फ्राई होने के लिए मैं काटी हूँ, नहीं तो ठड़े भी हम इसे तल सकते हैं, पर ज़्यादा ऑयली हो जाता है, ऑयल ज़्यादा अंदर तक रह जाता है, तो हम इसीलिए काट दिए हैं। तो आप चाहें तो जैसे भी फ्राई कर सकते हैं इसे। मैं तो काट भी ली हूँ, आपको ऐसे भी दिखा दे रही हूँ। ऑयल ज़्यादा इसमें रुकता है, तो आप ऐसे करके सारे ऑयल निकाल सकते हैं। थोड़ा समय ज़्यादा लगेगा। तो मैं तो पट्टियाँ ही काट ली हूँ, तो पट्टियों को मैं फ्राई करने के लिए डाल दी हूँ और उसे अच्छे तरीक़ा से मैं फ्राई करूँगी। गोल्डन ब्राउन तक जब हो जाए तब हम इसे निकालेंगे और हमारा गोल्डन ब्राउन हो भी गया, अब हम इसे बाहर निकाल देंगे। तो हम काट करके आसानी से फ्राई कर सकते हैं। मैं सारा फ्राई करके ले ली हूँ, इसे हम छोटे छोटे टुकड़े में तोड़ लूँगी। ये बहुत ही आसानी से टूट जाता है, ये बहुत ही कुरकुरी बनी है ये फ्राई हो जाने के बाद। तो मैं सारे छोटे छोटे टुकड़े में तोड़ ली हूँ, ऐसे ही छोटे छोटे टुकड़े होने चाहिए। अब हम चलेंगे इसकी चाशनी बनाने। तो चाशनी के लिए मैं चार गुड़ ली हूँ, जिसे भेली भी कहा जाता है। तो मैं कढ़ाई में डाल करके इसे मैं मल्ट कर लूँगी अच्छे तरीक़ा से। जब ये अच्छे से मल्ट हो जाएगा तो इसमें से बबल्स आएंगे, तो छोटे छोटे बड़े बड़े बबल्स आने लगेंगे। तो हम सारे रोटियों के टुकड़ों को इसमें डाल देंगे और अच्छे तरीक़ा से इसे भी हम इसे में मिला देंगे। जब अच्छा से हम चाशनी में इसे मिला देंगे तो हम इसे नीचे उतार देंगे। इसे हम किसी भी बर्तन में, थाली में या प्लेट में या किसी भी चीज़ में आप निकाल दें। तो बची हुई रोटियों से आप बहुत ही आसानी तरीके से चटपटी नाश्ता आप बना करके खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, इसकी सोनी सोनी खुशबू बहुत ही अच्छी आती है। तो मैं इसे अच्छे से हाथों से स्प्रेड करके इसे गोल में शेप दे दी हूँ। आप चाहे तो ऐसे भी कटोरी में लेकर खा सकते हैं और इसे आप आठ दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। ये बहुत ही कुरकुरी बनी है। आप चाहे तो इसे साइज में काट भी सकते हैं, चौकोर में या गोल में या तोड़ तोड़ कर ही खा सकते हैं। आप भी बासी रोटी खा करके बोर हो रहे हैं तो ये रेसिपी ज़रूर ही ट्राई करना। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब नहीं करना फिर भी आप लाइक ज़रूर ही करना।